नमस्कार दोस्तों, अभी अभी आई ladli behna yojana को लेकर बड़ी खबर सामने। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहनलाल यादव जी किया बड़ा ऐलान। उन्होंने कहा कि प्रदेश की लाडली बहनों को हमारी सरकार बनाएगी करोड़पति। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि रक्षाबंधन की त्योहार के तरह लाडली बहनों के साथ कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार भी मनाया जाएगा। कृष्ण जन्माष्टमी के इस पावन त्योहार पर लाडली बहनों को मिल सकता है बड़ा तोहफा। आइए जानते हैं सारी जानकारी विस्तार से। ladli behna yojana 2024। ladli behna yojana का लाभ ले रही बहनों की जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बहनों के खातों में योजना की 15 अगस्त सफलतापूर्वक जमा की गई है और अब जल्द ही ladli behna yojana की 16वीं किस्त बहनों के अकाउंट में जमा होने की संभावना है। जन्माष्टमी पर सीएम कर सकते हैं ये घोषणा। ladli behna yojana के तीसरे चरण का इंतजार कर रही लाडली बहनों का कृष्ण जन्माष्टमी पर हो सकता है इंतजार खत्म। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रदेश के मुख्यमंत्री यात्रा मोहन लाल यादव जी के द्वारा कई जगह मंचों से ऐलान किया गया है कि ladli behna yojana के लाभ से कोई भी बहन वंचित नहीं रहेगी। जल्द ही हम योजना का तीसरा चरण शुरू करेंगे। ऐसे में सोशल मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री मोहन यादव की लाडली बहनों को कृष्ण जन्माष्टमी पर ये तोहफा दे सकते हैं। लाडली बहना आवास योजना किस लाडली बहना आवास योजना में आवेदन करने वाली बहनों की जानकारी के लिए बता दें कि लाडली बहन आवास योजना की न्यू लिस्ट जारी की गई है, जिसमें आवेदन करने वाली पात्र महिलाओं के नाम शामिल किए गए हैं। ऐसे में यदि आपने भी लाडली बहना आवास योजना में आवेदन किया हुआ है तो जल्द आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से पत्र लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें।